नमस्कार जेहीन मैं हूँ रॉनक रंतंत्र देखना शुरू कर चुके हैं और बहुत-बहुत मुबारक दोस्तों एशिया कप डे आही गया अब यह बजा आएगा ना भिडो शाम सादे साथ पज़े से दुबई के स्टेडियम में ग्रूप B का अफगानिस्तान वर्जिस श्रीलंका मुकाबला शुरू हो जाएगा अलंकि यह मुकाबला हमारे ग्रूप का नहीं है लेकिन ऐसा समझी कि जरूरी बहुत है वैसे ही जरूरी है जैसे अपना भौकाल जमाने के लिए एक चमचमाती नई नवेली महिंद्रा थार और यह महिंद्रा थार अगर आप जीतना चाहते हो मेरे यार तो वीडियो पूरे एंड तक देखना आपके लिए में बता हूँगा कैसे जीतोगे फिलाल बात कर लेते हैं ग्रूप B के मैच की जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है देखो ऐसा ही कि जिस ग्रूप में इंडिया है वहाँ से तो आगे ये तय है कि इंडिया और पाकिस्तान को ही जाना है लेकिन स्टेज 2 पर हमारा सामना नजर पाकिस्तान से होगा बलकि उस ग्रूप के टॉप दो टीमों से भी हमें मुकाबला करना पड़ेगा और फाइनल में कौन सी टीम पहुंचेगी वो ग्रूप स्टेज से नहीं स्टेज 2 से डिसाइड किया जाएगा इसलिए ग्रूप B के मुकाबलों पर भी हमें पूरी नजर रखनी होगी और उसका पूरा हाल चाल और वावाल आपको कल सुबे की वीडियो में मिल जाएगा लेकिन उससे पहले जैसे गेमने आपको कल बताया था कि इंडिया की टीम के सामने कुछ दूविधाएं हैं कुछ प्रॉब्लम्स हैं क्या दिक्कत है एशिया कप में पाकिस्तान से होने वाले मैच से पहले इंडिया की टीम को इस वीडियो में हम उसी की बात करेंगे वीडियो पसंद आए तो दोस्तों से ज़रूर शेयर करेगा अपने हो और हमारे चैनल को भी अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तो करना जी आप इंडिया की प्रॉब्लम नंबर वन है विकेट कीपर कौन होगा पन्त या कार्तिक वैसे तो इसका सीधा जवाब है और जितना मेरा एक्सपिरिंस है उसे साब से तो टीम इंडिया का मैनेजमेंट रिश्यप पन्त को ही किलाएगा लगिन दिनेश कार्तिक को जी मान चुके थे क्योंकि उसने कमेंटरी करना चालू कर दिया था वो अपनी वापसी प्लान करता है वापसी करने के लिए वो रोल भी ऐसा से लेक करता है जिसमें सफलता मिल जाना यूपी एससी में सफलता मिल जाने से भी जादा मुश्किल है यानि फिनिशर का रोल ले पिर टीम इंडिया में वापस आता है अब उसका लक्षे 2022 का T20 World Cup इंडिया को जिता दे लेकिन कल एशा कप में उसकी प्लेइंग 11 में सिलेक्शन होती है या नहीं ये बार डिसाइड कर देगी कि World Cup में भी वो first choice विकेट कीपर है या नहीं दिनिश कार्थिक ने IPL में और उसके बार टीम इंडिया के लिए भी फिनिशर का रोल बहतरीन तरीके से निभाया है T20 क्रिकेट या यू कहें कि वाइट बॉल के लिए दिनिश कार्थिक एक आटोमेटिक सेलेक्शन हो गए थे क्योंकि रिशपपन्त वाइट बॉल क्रिकेट में इतना बहतरीन प्रदर्शन नहीं कर पाये थे लेकिन इसी साल 17 जुलाई को इंग्लेंड के किलाव पंत ने जो सेंचुरी लगाई है उसके बाद से उनकी T20 टीम में वापसी के दर्वाजे खुल गए है अचानक से दिनेश कार्तिक एक बार फिर सेकेंड ओप्शन लगने लगे है पिछले कुछ वक्त में इंडिया ने जो भी टीम सेलेक करी है उसमें या तो रिशपपन्त को रेश्ट दिया जाता था या फिर उनकी जगे मिडल ओडर की बजाय टॉप ओडर कर दी गई थी लेकिन अब जबकि केल राउल वापस आ गए है हम ये मान कर चल रहे हैं कि सूरे कुमार यादव, हार्दिक पंडिया और रविदर जड़ेजा आटोमेटिक मिडल ओडर सेलेक्शन है तो भई है इसी साब से तो सिर्फ एकी जगे बचती है और अब उस जगे पर पंत केलेंगे या कार्तिक या फिर दोनों ये देखने वाली बात होगी गुरू दूसरी दुविदा जो टीम इंडिया के सामने है वो है ओपनिंग मुझे पता कल के मैंच में उपनिंग केल राउल और रोजचरमा ही करने वाले है ये केल राउल की काभिलेत ही है कि 6 महीने टीम से बाहर रहने के बाद एक फुल स्टेंथ इंडियन टीम में न सिर्फ उनकी वापसी हो रही है बलकि वाइस कैप्टन होने के नात है उनकी सिलेक्शन भी गारेंटीड है लेकिन पिछले 6 महीनों में टीम इंडिया की T20 क्रिकेट खेलने का अंदास काफी बदल गया है इंग्लेट और वेस्ट इंडीज में हमने यही देखा कि अब एंकर वाला कोई सीन बचा ही नहीं है विराट कोली भी IPL में तो ओपनिंग कर चुके हैं तो क्या ऐसा हो सकता है कि शर्मा जी के बेटे और शर्मा जी के दामाद ओपनिंग करें और केल राहूल वन डाउन खेले या मिडल ओर खेले वेल केल राहूल कहीं भी खेले खेलेंगे जरूर और इसलिए हम उनको अपनी माई 11 सरकल आप वाली टीम में जरूर लेंगे क्योंकि देखो इस बार एशिया कप में माई 11 सरकल आप का मेगा कॉंटेस्ट करने पर आपको एक मस्त महिंद्रा थार जीतने का मौका मिलेगा और अगर साथ ही आपने 99 वाला कॉंटेस्ट रोज खेला लीडर बोर्ट टॉप किया तो बॉस आपको मिलेगी सुपर लक्शूरियस मर्सिडीज की ये गाड़ी तो ये भी जीतने का मौका मिलेगा आपको लेकिन उससे पहले डिस्क्रिप्शन में जाना है लिंक दिया है उसपे क्लिक करके माई 11 सरकल आपको डाउनलोड करना है और सिर्फ आज आज के लिए और तीसरी इंपर्टिन चीज़ बता रहा हूँ अगर सिर्फ आज के आज आज आप इस आप को डाउनलोड करते हो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उसपे क्लिक करके तो आपको मिलेगा 5-6,000 रुपे का जॉइनिंग बोनस डिपॉसित करते ही, इसलिए लेट बिल्कुल मत करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, उसपे क्लिक करके इस आप को डाउनलोड करो, और मिलके इस पर टीम बनाएंगे और आपको मस्क प्राइजिस जिताएंगे, क्या समझे, अब वीडियो पर वापस आएंगे और ये बताएंगे आपको कि इंडिया की दुविदा नंबर 3 क्या है, हमारी बॉलिंग लाइनप, देखो आल राउंडर के रूप में आर्दिक पंडे और जड़ेजा तो खेलेंगे, ये दोनो इन में सबसे उपर नाम अश्विन का है, क्योंकि न सिर्फ वो बाकियों से बेतर बल्ले बाज हैं, बलकि काफी चालाक हैं, और एश्या कब केलने का experience इन में से सिर्फ उन ही के पास है, बाकी बचाए एक spot, जिसके मेरी हिसाब से तो अर्षदीप का होना चाहिए, लेकिन आपके हिसाब से कल इंडिया की प्लेइंग 11 में कौन सा गेंद बास केलेगा, कॉमेंट करके जरू बताना, हम आपके लिए आज़ीर हो जाएंगे, कल इंडिया पाकिस्तान के मैच का प्रिव्यू लेकर, और आप जरह डिस्क्रिप्शन में एक बार चले जाना, वहाँ पर आपके लेक लिंक दिया, उस पे क्लिक करके, माई 11 सरकल आपको डाउनलोड करना, मत भूलना, आज के आज अगर आपने उस लिंक पर क्लिक करके इसको डाउनलोड किया, तो पांच लिहाज से भी, और हमारी इस चैनल के लिहाज से भी, क्योंकि कल इस चैनल पर एक स्पेशल चीज आने वाले यह शाम को 5 बजए, जहाँ पर हमारे साथ होने वाले हैं, आकाश वानी वाले आकाश चोप्रा, जे हां सब के फेवरिट हमारे साथ हूँगे, तो करेंगे क्या ह लोग साथ में मिलके वो आपको हम कल की वीडियो में बताएंगे फिलाल जाएंगे थैंक यू फॉर वाचिंग सी यू टुमॉरो जैहिन